कि विल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल यह से स्टोडी पॉइंट और यह के आज का डिसकेशन का टॉपिक है कि क्रेंच से जब कुछ भी मेट्रियल उठ रहा है यह उठा रहे हैं यह उठाने जा रहे हैं तो आप कैसे कल्कुलेट करेंगे लोड का टोटल बेट कितना ह तो जाइए हम स्प्पलर यहां फीगर में औरड़ी दिया हुआ जिससे आप पिछली समझ जाएगी फीगर नमबर वन टोटल लोड है जो आप इसब कर रहा है फीगर नमबर वन टू त्री फॉर ठीक है तो यहां पर आते हैं फीगर नमबर वन क्या है जिस मेटरियल को करते हैं जिसेslिंग हो गया ऐस्परेडर हो गया But then और और सिचीज हमएं करेंगी तो भी लोड में ही आएगा अग्धर क्रें का हुक न एकट ब्लॉक रहरा जो अगर दूस्रे क्रेंग कभी प्रीले खिच्या उचरिण scale अंछ करना कुरा करना होता है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं लेकिन इसके कर्दी पर नाश करें कि तोहां पर हम लों में में हुक का इस्तेमाल करते हैं जो कि यह है और यह भी लोड में आएगा चार नंबर ठीक है ताप अच्छे सभी इस में इस फिगर की माद्य हम से समझ गये होंगे कि आपको भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि क्रें का बेट के क्या होता है और लोड पर देखें आपका में हुक में है जो जीप करें से उठाए जा रहा था तो आपको कल्कुलेशन करते हमें कि लोड की इतना आएगा विफसे पहले देखते हो और अबजेक्ट का बेट कितना है कि है अबजेक्ट है नमर वण पर बेट अबजेक्ट जिसको उठाना आपको यह जो सलिंग लगाएंगे động सेसाइकल हो उन मोजद आपको यह तिन नंबर पहेंगा हूं पर एक और आएगा कि जीब बेट आएगा यहाँ पे जो जीब का किया है यह जीब बेट है यह 4 नमबर पे है और उसके बाद यह 5 नमबर पे आपका आ गया अगें जीब का हुग है यो है इस सारे चीज़ है जो लोड में कल्कुलेट होंगे अगर अगर हम कल्कुलेशन करने के लिए निकाले कि टोटल रिबेटेदर कितना होगा तो नमबर 1 प्लस 2, प्लस 3 प्लस 4, प्लस 5 तब इससे आप के लिए समझ जाएंगे, आपको 1, 2, 3, 4 का मिनी यहाँ पे लिखा हुआ है इसको देख कि आप इसली एक दो बार अप्यास करेंगे आपको अच्छे साथ हो जाएगा इसमें फिर कोई भी प्रॉलम नहीं है ठीक है? नेक्स और एक फिकर की माध्यम से समझते हैं यहाँ पे भी देख रहे हैं कोई यहाँ पे टायर माउंटेट क्रेन है यहाँ पे देखिए मेटरियल उठाने की इकोसिस किया जा रहा है तो यहाँ पे जो है आप समझे कि क्रेन के एसेमली के बाद यानि की बूम के बाद जो नीचे गिरने वाले जितनी भी पाटे है वो सारे लोट में आ जाएग यहाँ पे देख रहे हो यहाँ पे लोट कल्कुलेशन की अगर बात करें तो हुक ब्लॉक आ गया इसमें जो की उठाने वाला है स्लिंक सागे उसके बाद स्प्रेडर आ गये सैकल यहाँ लगा हुआ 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 गया और उसके बाद जो एक्चुल लोड जिसको आप उठा रहे है तो यह रोगया actual उठाने की कोसिस किया जा रहे तब समझ मैं कि टोटल बेटि l Tiya हुआ हो हो प्लॉक लग च्री ई-श्री प्लसस प्रेडर प्लस डिस्जल यह साइकल जो भी लगाते हो और उसके बाद जो सिलिंग यहाँ पे लगा रहे हो प्लस ए हो गया लोड तो इस सारे चीजों को जोड़ेंगे तो इस क्या लिख लेगा टोटल बेट लोड तब कोश्चन यहाँ पे यह उठता है कि टोटल बेट लोड ए हो गया तो फिर क्रेन की बेट कितनी होगी जबकि यह सब बेट जो यह बेट दिक रहा है जो जो लोड का बेट में आ जाएगा और इसका इंपक्ट करेन पे पड़ेगा तो ध्यान रखना जरूरी है अस्टिबिलिटी का सिध्यात मैंने बताया है लेबरेज का भी सारा चीज मैंने बताया है उसको देखते वाद रखेंगे अगर इन सब चीजों काद रखेंगे तो करेन किस पास खड़े होते ही आपको सारा अनुमाल लग जाएगा तो यह सब जानना आपको जरूरी है तो ओके दोस्तों हमारे चैनल पे जो नए है प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तो को प्रेश कर लेना ताकि नोपिट्रिप्रिकेशन आपको मिलता रहे ओके थेंक यू